Hello dear student, welcome to our YouTube channel. हम लोगों ने अपने इससे पहले लेक्चर में class 12 के फिजिक्स के ब्लूप्रिंट और सिलेबस की डिस्कशन की थी। आज हम चैप्टर वन को स्टार्ट करने वाला है। जैसा मैंने पहले ही बताया था कि हमारे नेक्स्ट जो लेक्चर वीडियो लेक्चर में हम चैप्टर वन को स्टार्ट करेंगे। तो चैप्टर वन आज स्टार्ट करने वाले हैं, तो सभी स्टूडेंट अंत तक बने रहें आज के इस इम्पोर्टेंट और इंट्रोडक्शन सेशन को, जहां हम बेसिक से लेकर हर एक चीज़ देखते हुए चलेंगे। तो अंत तक जरूर बने रहें, वॉच करते रहें और यदि हमारा यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और मैक्सिमम शेयर करें। ओके, देखो, और एक इम्पोर्टेंट बात बता दूं मैं कि हमारे वीडियो लेक्चर का जो सीरीज चल रहा है उसके लिए मैं रीशेड्यूल जो है सभी को अपने इस चैनल के माध्यम से बताऊंगा, ठीक है। जो एक या फर्स्ट ऑफ मई में मैं एक नया शेड्यूल जारी करने वाला हूँ, ठीक है। तो इस शेड्यूल और NOTIFICATION के लिए BELL ICON को ज़रूर दबा के रखें, ठीक है, ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हमारे इस यूट्यूब चैनल में मिलती रहे। वहाँ हम एक प्रॉपर टाइम मैनेज कर लेंगे और कंटिन्यू अपने क्लास को डेली चलाते रहेंगे। ओके, अभी थोड़ी इधर उधर की या टाइम निकल जा रहे हैं, ठीक है, तो उसके बाद एक प्रॉपर टाइम पे हमारा क्लास जो है टॉपिक वाइज चलते रहेगा। समझ आ गया सभी को? स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर वन जो हमारा electric charge and field है, उसके पूरे डिटेल सिलेबस की जो डिस्कशन थी हमने प्रीवियस सेशन में कर ली थी। हम आज इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और बेसिक से स्टार्ट करते हैं। जैसा मेरा हमेशा से लेक्चर रहा है कि हम बेसिक से ही हर चीज़ को सीखते जाएंगे, कुछ भी चीज़ नहीं छोड़ने वाले। क्लियर हुआ क्या? ठीक है। तो देखो, चैप्टर वन जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट का एक पार्ट है, जहां हम इलेक्ट्रोस्टैटिक के बारे में समझते हैं और जान चुके हैं कि electrostatic deals with the phenomena and properties of stationary और slow moving electric charges. It is the branch of electromagnetism. Electrostatic जो है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स मैग्नेटिज्म का एक ब्रांच है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म काफ़ी बड़ा है, ब्रॉड है, ठीक है। इसे समझें तो देखो, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जिसे बेसिकली हमारे class 12 में आपके टोटल फोर यूनिट जो हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म से कंप्लीट होने वाले हैं, जिसमें टोटल थर्टी थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में अराइज होने वाले हैं। आप समझ सकते हैं यह जो ब्रॉड एक ब्रांच है, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। ठीक है, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अंदर हम दो चीज़ें पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे हम देखते हैं यहाँ। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में आता है Electrostatics, जहाँ हमें पता है Electrostatics, जहाँ हम चार्ज एट रेस्ट की बात करेंगे। चार्ज जो है रेस्ट पोजीशन में होगा, जिसमें चैप्टर 1 और 2 कवर करेंगे। ठीक है, ओवरऑल देखें तो यूनिट 1 जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक है, क्लियर है यहाँ तक तो सर। ठीक है, आगे बात करें तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के सेकंड पार्ट में जाएं तो वहाँ है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स, जहाँ हम चार्ज इन मोशन की बात करेंगे। चार्ज जो है मोशन में आ जाएगा और यहाँ चैप्टर 3, चैप्टर 4, चैप्टर 5, 6 और 7, चैप्टर 7 तक हम यहाँ कवर करने वाले हैं। ठीक है, सो ओवरऑल देखें तो यूनिट 2, 3, 4 जो है इलेक्ट्रोडायनेमिक्स के अंदर है। ठीक है, सो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म जो है उसमें से ओवरऑल 33 मार्क्स आपको बोर्ड एग्जाम में आएंगे। ये क्लियर हुआ क्या सबसे पहले? ओके, आगे चलते हैं। तो यूनिट 1, 2, 3 और 4, ये चार यूनिट जो आपके class 12 में है वो पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के ही अंदर आते हैं। तो यह लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पूरे बेस को सीख जाएंगे और यहाँ से आप यूनिट 1, 2, 3, 4 सबके लिए बेसिक इंफॉर्मेशन आप ले लेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हमारे आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन को। As we know the electric charge is intrinsic property of matter. Clear है? Electric charge जो है इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी मीन्स यह लास्ट प्रॉपर्टी है। आप इसके बारे में ये नहीं कह सकते कि सर ये कहाँ से आया, इसके बारे में आप कोई खोजबीन नहीं कर सकते। जैसे मास की बात करें, mass is also a intrinsic property. Mass भी क्या है, एक इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है। और आप नहीं बोल सकते सर मास कहाँ से आया, मास का क्या करें, मास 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 कुछ नहीं समझ आएगा। वही क्या है, लास्ट है, वही फंडामेंटल प्रॉपर्टी है। बात क्लियर हुआ? इंट्रिंसिक मीन्स, ठीक है। अब देखो इसके अगर डेफिनेशन की बात करें या ये क्या है, इसके कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल, ऐसा यूनिट क्वांटिटी कैसी है, ये सब देखें तो समझते हैं। Electric charge is the property of matter due to which it produces and experiences electrical and magnetic effects. Clear हुआ क्या सभी को? ठीक है। The symbol of electric charge is Q Either be capital or in small letter. Clear? The SI unit of electric charge is coulomb. Notation is capital C and it is a scalar quantity. It has no direction. Okay. So these are the important thing about electric charge. Now, okay. If a body has excess of electrons is said to be negatively charged, and if it has excess of protons it said to be have positively charged. इसका कहना यह है कि अगर किसी बॉडी में, क्योंकि सभी बॉडी जो है एटम से मिलकर बने हुए हैं और एटम में क्या होता है सर, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन होते हैं। और हम बात कर सकते हैं कि अगर एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है किसी बॉडी में तो उसे हम निगेटिवली चार्ज्ड कहेंगे, निगेटिवली चार्ज्ड बॉडी है। ओके, और अगर किसी बॉडी में प्रोटॉन्स जो हैं एक्सेस अमाउंट पे हैं तो उसे हम पॉजिटिवली चार्ज्ड बॉडी कहेंगे। सिंपल है। ओके, सो इसके बिहाफ पे there are two types of electric charge. First one is positive charge and second one is negative charge. Positive and negative, तो दो टाइप के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव चार्ज और निगेटिव चार्ज। बात करें सर पॉजिटिव पॉजिटिव की, तो पॉजिटिव पॉजिटिव और निगेटिव निगेटिव दोनों हमेशा लड़ाई करते रहते हैं। They repel each other, like charges repel each other and unlike charges. तो भाई घर घर वालों से लड़ाई और दूर वालों से प्यार बनता है यहाँ। अनलाइक चार्जेस प्लस माइनस और minus plus attract each other. I hope यहाँ तक सभी को पूरी बातें समझ आई होगी, ठीक है। ओके, और देखिए हम लोग कि भाई ये चार्ज और सर आपने मास भी बोला, दोनों क्या है, इंट्रिंसिक प्रॉपर्टी है, तो सर दोनों में डिफरेंस भी तो कुछ होगा। डिफरेंस या रिलेशन दोनों में अगर समझें तो charge always comes with mass, charge हमेशा मास के साथ आता है। यदि किसी बॉडी में से कोई चार्ज की कमी होती है और दूसरे बॉडी में कोई चार्ज जो है इंक्रीज होता है या डिक्रीज होता है तो इससे मास भी इफेक्ट होता है, बट इसका अपोजिट नहीं होता, ठीक है। मास हमेशा चार्ज के साथ आएगा यह जरूरी नहीं है। ठीक है, यहाँ आप ये फिगर पे देखेंगे जहाँ हमने ए बी ये सर्कल किया मैंने, उस पर ध्यान से समझो थोड़ा कैसे जो है charge always comes with mass होता है, हम कैसे समझ सकते हैं। सपोज एक बॉडी ए है, ठीक है, जिसके पास क्या है, आ, कोई भी चार्ज हो, चलो छोड़ो उसको। एक बॉडी हमारे पास क्या है, ए है, अगर उसमें से एक इलेक्ट्रॉन मूव कर जाता है, एक इलेक्ट्रॉन देखो यहाँ एक इलेक्ट्रॉन मूव कर गया, एक इलेक्ट्रॉन निकला, इसका मतलब, इसका मतलब क्या हुआ सर, क्या हुआ सर, क्या हुआ, वो बॉडी पहले न्यूट्रल था और अगर वहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, न्यूट्रल मीन्स समझे थोड़ा, न्यूट्रल मीन्स बराबर बराबर पॉजिटिव और निगेटिव, मतलब प्रोटॉन भी उतने ही और इलेक्ट्रॉन भी उतने ही, तभी तो न्यूट्रल होगा बॉडी जो है। ठीक है, तो ये बॉडी पहले जो है, बॉडी ए जो है वो क्या था, पहले न्यूट्रल था, अब उसमें से एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, तो अब एक इलेक्ट्रॉन निकल गया तो क्या बढ़ गया सर, बढ़ गया यहाँ पे प्लस, प्रोटॉन बढ़ गया, प्रोटॉन बढ़ गया, इसलिए इस बॉडी क्या हो गया, इस बॉडी पे चार्ज आ गया पॉजिटिव। सिंपल है, समझ आया क्या? ओके, अब देखिए, अब ये इलेक्ट्रॉन जो है मूव करके कहाँ चले गया, बॉडी बी पे चले गया। बॉडी बी पे इलेक्ट्रॉन मूव करके चले गया तो वह भी पहले क्या था, न्यूट्रल था। कैसा था, न्यूट्रल था, मतलब वहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन इक्वल थे, लेकिन जैसे ही एक इलेक्ट्रॉन उस पे गया तो इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, इंक्रीज हो गया, बढ़ गया। That's why negative charge here in body B. Body B पे कौन सा चार्ज आ गया, निगेटिव चार्ज आ गया। यहाँ तक बात समझ आया क्या सभी को, अच्छे से समझ आया? ठीक है, समझ आया। फिर से एक बार रिवीजन करें, देखें तो भाई बॉडी ए जो न्यूट्रल था, बॉडी बी भी न्यूट्रल था। सबसे पहले यहाँ बॉडी ए से इलेक्ट्रॉन निकला और मूव करके कहाँ चले गया, बॉडी बी पे चले गया। क्योंकि बॉडी ए से इलेक्ट्रॉन निकला था इसलिए पॉजिटिव चार्ज वहाँ बढ़ गए और वो क्या हो गया, पॉजिटिवली चार्ज हो गया, और बॉडी बी पे वो इलेक्ट्रॉन जाके घुस गया, जिसके कारण वहाँ पे निगेटिव चार्ज आ गया। बात क्लियर हुआ यहाँ तक, ठीक। अब देखो बॉडी ए को देखो, बॉडी ए से क्योंकि इलेक्ट्रॉन निकला था, इलेक्ट्रॉन निकला था तो चूँकि हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन का मास जो होता है nine point one into ten to power minus thirty one K G होता है, कहीं ना कहीं उसका थोड़ा मास तो है और वो मास वहाँ से निकल गया, जिसके कारण बॉडी ए का मास जो है क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, while the mass of body B is increase. Clear, यहाँ तक समझ आया पूरी बातें? चलो, तो ये तो हमको समझ आ गया कि भाई चार्ज जो है हमेशा मास के साथ आता है। अगर ट्रांसफर ऑफ चार्ज होगा तो ट्रांसफर ऑफ मास भी होगा, ये कहेंगे हम। क्लियर हुआ? और बात करें चार्ज और मास में, तो चार्ज जो है दो टाइप के होते हैं, क्या, पॉजिटिव और negative, but mass always is in positive. मैंने कभी नहीं सुना कि कोई बॉडी जो है माइनस पाँच किलोग्राम है सर, आपने सुना है क्या? ठीक है, समझ आया। दूसरा, charge is independent of speed. Charge जो है क्या है, इंडिपेंडेंट होता है स्पीड के, जबकि मास स्पीड पे डिपेंड करता है। एक फेमस फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा क्या, क्लास 11 में बहुत यूज किया है, m is equal to M naught upon under root of 1 minus V square upon C square. ये फॉर्मूला यूज किया होगा, ठीक है। अब देखो जहां ये एम नॉट जो है इनिशियल मास है और ये एम जो है मास ऑफ बॉडी है, ठीक है। वी जो है क्या, स्पीड या वेलोसिटी ऑफ बॉडी है, और सी जो है स्पीड ऑफ लाइट है। तो इस तरह से ये जो मास है वो किस पे डिपेंड करता है, स्पीड या वेलोसिटी पे डिपेंड करता है, ठीक है। But charge is independent of speed, इसको स्पीड से कोई लेने देना नहीं होता। यहाँ तक बातें समझ आई सभी को, ठीक। अब देखो यहाँ क्लियर नहीं दिख रहा होगा थोड़ा, पर मैं डिटेक्ट करते जा रहा हूँ, बस बातें ध्यान से सुनते जाओ। अगर नोटबुक तैयार कर रहे हो तो बिल्कुल अपने नोटबुक में इसे मेंशन करते जाना, ठीक है। चलो, तो हमारे पास कुछ वेज होते हैं, वेज टू प्रोड्यूस चार्ज या मेथड्स ऑफ प्रोड्यूसिंग चार्ज, ठीक है। तो दो तरह के मेथड जो है, रहने को तीन तरह के मेथड होते हैं, ठीक है। यहाँ हमने दो लिखा है। फर्स्ट जो है क्या है, बाय कंडक्शन, ठीक है, कंडक्शन है। सेकेंड जो है इंडक्शन, बाय इंडक्शन, और थर्ड जो प्रोसेस होता है वह है बाय फ्रिक्शन, ठीक है। तो ये तीन तरह के प्रोसेस बिल्कुल हम डिस्कस करेंगे अपने इस वीडियो लेक्चर के लास्ट में। मैं इसको बहुत ही डिटेल से बताने वाला हूँ, तो अभी इसको बस नाम याद रखें कौन-कौन से मेथड्स होते हैं जिससे एक बॉडी को हम क्या कर सकते हैं, चार्ज कर सकते हैं या एक बॉडी में चार्ज प्रोड्यूस कर सकते हैं। ओके, लास्ट में देखेंगे इसको डिटेल से। अब इतनी बातें हमको Electric Charge के बारे में समझ आ गई, तो इसके कुछ प्रॉपर्टीज समझ लेते हैं, कौन-कौन से बेसिक प्रॉपर्टीज होते हैं। There are basic property of charge is here. Okay, first one is there are two types of charge, namely positive and negative charge. ये बात तो सभी को पता है कि दो टाइप के चार्ज होते हैं, एक पॉजिटिव होता है, एक निगेटिव होता है। Second one is like charges repel and unlike charges attract each other. Now come to next property. Third one is charge is a scalar quantity. तीनों प्रॉपर्टी अच्छे समझ आया, ठीक। Next, charge is additive in nature, ठीक है, थोड़ा जूम कर देता हूँ आपको अच्छे समझ आएगा, ठीक। Charge is additive in nature, इसको समझते हैं। ये जो है अलजेब्रिक जैसा सम करते हैं वैसा ही कुछ होता है। अगर हमारे पास कुछ चार्ज हैं, suppose plus two coulomb, plus five coulomb and minus three coulomb, जब हम इसे ऐड कर देंगे तो अलजेब्रा या अलजेब्रा में जो हमने ऐड करना या सम करना सीखा था वही रूल फॉलो करने वाले हैं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, प्लस फोर कूलम। इसे ही कहा हमने कि एडिटिव इन नेचर होते हैं। तो चार प्रॉपर्टी की बात करें तो first one is there are two types of charge, positive charge and negative charge. Second one is like charges repel and unlike charges attract each other. Third one is charge is a scalar quantity. Now four is charge is additive in nature. Is this clear? आगे बढ़े तो पांचवा जो प्रॉपर्टी है, number fifth property is charge is quantized and the next property is charge is conserved. These both, both properties are very important and हम इसे सेपरेटली डिस्कस करने वाले हैं वन बाय वन, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ चार्ज इज कंजर्व्ड और conservation of charge करने वाले हैं। हमारे सिलेबस में इसे दिया भी है, आप देखें सिलेबस की जो डिस्कशन हुई थी कल के क्लास में, है ना। तो वन बाय वन पूरे सिलेबस को कवर करते हुए हम चलेंगे। So now conservation of charge देखते हैं, conservation of charge क्या है, ये क्या कहता है, ठीक है। तो सभी एक साथ मेरे साथ दोहराएँगे, सभी को जैसा पता है। जहाँ हम कंजर्वेशन की बात करते हैं सबके मुँह में तो ये गाना जरूर आता है कि charge can neither be created nor be destroyed, only be transferred. Charge can neither be created nor be destroyed, only be transferred. Charge को आप ट्रांसफर बस कर सकते हो, ना ही बना सकते हो और ना ही डिस्ट्रॉय कर सकते हो। क्लियर है? अगर इसको दूसरे टर्म में देखें तो यह भी कहा जाता है कि the total, the total charge of an isolated system is constant. जो टोटल चार्ज होता है किसी भी सिस्टम का, आइसोलेटेड सिस्टम का, आइसोलेटेड सिस्टम का जो चार्ज है, टोटल चार्ज है, वो हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट होता है। यहां तक क्लियर हुआ क्या? आइसोलेटेड जो सिस्टम है उसका चार्ज या टोटल चार्ज हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। कैसे होगा समझते हैं, ठीक है। आइसोलेटेड जानते हो क्या, एक क्लोज सिस्टम होता है। आइसोलेटेड सिस्टम एक क्लोज सिस्टम होता है जहां ना तो मास और ना ही एनर्जी जो है ट्रांसफर हो सकता है। ऐसे सिस्टम की बात कर रहे हैं तो वहां पे चार्ज हमेशा क्या होगा, कांस्टेंट होगा। जैसे हमने यहाँ एक एग्जांपल लिया है, देखो ये है एक आइसोलेटेड सिस्टम, बेचारा अकेला पड़ा हुआ सिस्टम है, आइसोलेटेड है, देश दुनिया से कोई मतलब नहीं है इसको, ठीक है। अब यहाँ पे चार्ज देखो, तीन हमने लगा दिया क्या, तीन चार्ज यहाँ रखे हुए हैं, plus five, plus one and माइनस टू, इतने चार्ज हैं उस आइसोलेटेड सिस्टम के अंदर में। ठीक है, अब क्या करें हम लोगों के पास, देखिए तो टोटल कितने चार्ज हैं इस, इस जो आइसोलेटेड सिस्टम है उसका टोटल चार्ज कितना हुआ, plus five plus one six हो गया, प्लस सिक्स माइनस टू कितने हो गए, प्लस फोर, प्लस फोर जो है चार्ज है। ठीक है, और प्लस फोर हमेशा ये सिस्टम पर क्या रहेगा, कांस्टेंट ही रहेगा, ये है इसका मतलब। हमेशा सिस्टम में क्या रहेगा, इस सिस्टम के लिए हमने एक एग्जांपल लिया, अब इस एग्जांपल के अकॉर्डिंग हमारे पास प्लस फोर जो चार्ज है वह हमेशा कांस्टेंट ही रहने वाला है, चाहे आप इसके साथ कुछ भी धूम धड़ाका कर दो। समझ आया क्या? ठीक, देखें अगर हमारे पास ये एक सिस्टम था, ठीक है, इसको पकड़ के हमने भैया बहुत अच्छे से हिला दिया, पूरी तरह से इधर उधर हिला डुला के मिक्स कर दिया। ठीक है, इस सिस्टम को इतने चार्ज थे, अब इस सिस्टम को पूरा हिला डुला के हमने मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद हमने बोला कि यहाँ देखो प्लस थ्री और प्लस फोर हैं, तो यहाँ पे कितना चार्ज होगा। अब क्योंकि आप बहुत समझदार हो, आप यह समझ गए हो कि भाई सिस्टम में, इस क्लोज्ड सिस्टम या आइसोलेटेड सिस्टम में कहेंगे कि पूरा जो चार्ज है वो हमेशा कांस्टेंट ही रहने वाला है। आप दिमाग लगा लोगे सर जितना पहले था उतना इसके साथ ये स्थिति करने के बाद भी रहेगी। ठीक है, तो आप सिंपल सा कैलकुलेशन करोगे, plus five plus one minus two is equal to plus three plus four plus question mark. अब क्वेश्चन मार्क आपको यहाँ फाइंड करना है। आप क्या करोगे, सिंपली मैथमेटिक्स लगाओगे और सॉल्व कर लोगे। ठीक है, तो ट्रांसपोज किया, इधर प्लस थ्री और प्लस फोर को उधर ट्रांसपोज किया, और इधर का जो लेफ्ट हैंड साइड का है plus four plus one minus two, तो आपके पास आंसर आ गया क्या प्लस फोर, और इधर से प्लस थ्री और प्लस फोर को उधर ट्रांसपोज किया तो आपके पास आ गया क्या minus three and minus four, plus four और माइनस फोर एक दूसरे को मार काट कर दिए, खत्म हो गए। ठीक, बचे क्या आपके पास माइनस थ्री, और आपका आंसर आ गया question mark is equal to minus three. मतलब आप कहोगे सर यहाँ जो आपने क्वेश्चन मार्क लगा के रखा था उसका आंसर क्या होने वाला है, माइनस थ्री होने वाला है। राइट, क्लियर हुआ? चलो तो ये तो समझ आ गया। सो ओवरऑल कह सकते हैं कि कंजर्वेशन ऑफ जो चार्ज है वह क्या होगा, तो हमारे पास जो conservation of charge के लिए एक फॉर्मूला जैसा हम लोगों ने एक फॉर्म किया है कि Q is equal to Q dash. अब Q पहले था, ठीक है, वह Q dash के इक्वल ही होगा। आप वही अगर आइसोलेटेड सिस्टम रखे हो, आप उसके साथ कुछ भी करो तो Q is equal to Q dash होगा। That simply Q1 plus Q2 plus Q3 is equal to Q1 dash plus Q2 dash plus Q3 dash होने वाला है।
लेकिन ध्यान रखना ये एक आइसोलेटेड सिस्टम में होने वाला है। बात समझ आया? आई होप सभी को ये conservation of charge अच्छे से समझ आया होगा। ठीक, अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है चार्ज की, वह है quantisation of charge. Quantisation क्या होता है सर? ये जो quantisation जो टर्म आता है उसका मतलब होता है क्या? It is available in fixed amount, एक फिक्स अमाउंट पे रहेगा, फिक्स, एकदम फिक्स। ठीक है, ऐसा नहीं है कि सर थोड़ा सा दे दिए थोड़ा सा ले लिए, बिल्कुल नहीं होने वाला है। समझ आया क्या बात? हम एक सपोज हम एक पेन खरीदने गए मार्केट में, तो हम क्या कर सकते हैं, एक पेन खरीद सकते हैं, दो पेन खरीद सकते हैं, दस पेन खरीद सकते हैं, सौ, हजार, पाँच हजार, बारह सौ, चौबीस सौ, जो भी खरीद सकते हैं, लेकिन हम फिक्स्ड अमाउंट में खरीदेंगे। क्या आप कभी ढाई पेन खरीद के आ सकते हो? क्या ढाई पेन आपको कभी मिलने वाला है? नहीं ना। तो बिल्कुल आपको समझ आ गया होगा अब ये ढाई और हम जो बात कर रहे थे फिक्स्ड अमाउंट की, क्लियर हुआ? बस वही कंडीशन यहाँ पे भी चार्ज के साथ होता है कि चार्ज जो है हमेशा क्वांटाइज्ड होते हैं, तो इसीलिए इसकी जो एक प्रॉपर्टी, इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है वो है क्या? Quantization of charge. Charge is available in fixed amount always. Okay, इसके डेफिनेशन की बात करें तो, तो हम लोग समझें कि the smallest, the smallest charge that can exist independently is charge on one electron. ठीक है, अगर हम यहाँ स्मॉलेस्ट चार्ज की बात करें जो एग्जिस्ट करता है, वो भी याद रखना इंडिपेंड-, इंडिपेंडेंट जो एग्जिस्ट करता है वह है कौन? चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन। एक इलेक्ट्रॉन पे जितना चार्ज होता है वही क्या है, इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट करता है। मतलब सबसे छोटा यूनिट है वन इलेक्ट्रॉन का चार्ज। और हम सब तो बहुत समझदार हैं सर, इलेक्ट्रॉन के बारे में हम जानते हैं। और एक इलेक्ट्रॉन पे कितना चार्ज होता है, one point six into ten is to power minus nineteen coulomb. सभी को पता है क्या? ठीक है, और इसे ही क्योंकि स्मॉलेस्ट है, स्मॉलेस्ट चार्ज है, इसलिए इसको क्या कहेंगे, it is called fundamental charge. बात समझ आया क्या? ठीक, अब देखो क्योंकि यहाँ पे चार्ज के लिए इलेक्ट्रॉन ही क्या होगा, रिस्पॉन्सिबल होता है। कोई भी बॉडी जो है बना हुआ है, किससे बना हुआ है, एटम से बना हुआ है, एटम से बना हुआ है, बॉडी बना है, किससे बना है, एक बॉडी है सपोज यहाँ पे, ये एटम से बना है, इसमें बहुत सारे एटम है। एटम में क्या होता है सर, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं। ठीक है, और इलेक्ट्रॉन बस क्या होता है, इलेक्ट्रॉन बेचारा इस एटम के, इस एटम के बाहर जो है आउटर मोस्ट सेल पे इलेक्ट्रॉन ही चक्कर लगाते रहता है, और यही क्या होता है, रिस्पॉन्सिबल होता है चार्ज के लिए, यही मूव करता है। क्योंकि जो प्रोटॉन का मास है वह तो बहुत ज़्यादा होता है, approx one point six seven two into ten to power minus twenty seven K G. ठीक है, जो बहुत ज़्यादा है। यह कह सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली वन थाउजेंड जो है टाइम्स बड़ा ज़्यादा होता है किससे, इलेक्ट्रॉन के मास से, ठीक है। तो ये जो है इलेक्ट्रॉन ही क्या करता है, मूव करता है और यही रिस्पॉन्सिबल होता है। तो इलेक्ट्रॉन जो है मूव करके जा सकता है, किसी बॉडी से निकल सकता है और किसी बॉडी पे जा भी सकता है। यहाँ तक क्लियर हुआ क्या बात? तो इलेक्ट्रॉन कैसे जाएगा सर? आधा इलेक्ट्रॉन कभी भी नहीं जाने वाला है। तो इसके quantisation की डेफिनेशन की बात करें, ध्यान से सुनना, यहाँ नोट्स में आपको अच्छे से ये क्लियर नहीं दिए दिख रहा है, तो अच्छे से नोट करना है इसको, ठीक है। Quantisation of charge की बात करें हम लोग तो इसका डेफिनेशन क्या है? Charge always exist in integral multiple of fundamental charge. Clear? एक बार और रिपीट करूंगा, charge always exist in integral multiple of fundamental charge, this is known as quantization of charge. ठीक है, either it can be distributed or transferred plus one, plus two, plus three, plus four, plus six, plus eight and so on plus N E, और, और minus one, minus two, minus three, minus four, minus six and minus N E. Clear? कभी भी इलेक्ट्रॉन जो है सर, डेढ़ इलेक्ट्रॉन चले गया सर, ढाई इलेक्ट्रॉन चले गया sir, two and two by two, two by five electron निकल गए, साढ़े पांच इलेक्ट्रॉन निकल गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, ये नहीं होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या होगा, इंटीजर के फॉर्म में ही निकलेंगे। सो हमारे पास एक फॉर्मूला बन के आता है quantisation का, क्या बनता है, Q is equal to plus minus N E, where Q is charge on any body and N is integer and E is the fundamental, fundamental charge, which is charge on one electron, 1.6 into ten to power minus nineteen coulomb. Clear हुआ क्या सभी को quantisation जो है? ठीक, अब इसे अप्लाई कहाँ करेंगे, ये क्या है सर, अब समझ गए। इसका एप्लीकेशन जरा देखें तो एक सिंपल सा क्वेश्चन हमने लिया, can a charge of plus eight into ten to power minus eighteen coulomb can be given to a body. Question दिख रहा है सभी को, ठीक है। अब क्वेश्चन यह कह रहा है कि भाई क्या आप इतना जो है चार्ज किसी बॉडी को दे सकते हो? सर चेक करते हैं दे सकते हैं कि नहीं, ठीक है। हमारे पास सिंपल सा फॉर्मूला क्या है, Q is equal to N E. Sir Q का वैल्यू कितना है, eight into ten to power minus eighteen, वही तो देना है। और एन क्या है, इंटीजर है, इंटीजर तो नहीं बताया हमको, एन को एन रखते हैं। और इलेक्ट्रॉन ई का वैल्यू क्या होता है, one point six into ten to power minus nineteen. So आप एन यहाँ क्या करोगे, रखोगे यहीं, और बाकी नंबर्स जो है इधर ट्रांसपोज कर दोगे, वन पॉइंट सिक्स को इधर ट्रांसपोज कर दोगे तो कहाँ चले जाएगा, अपॉन में आ जाएगा। सो ओवरऑल हमारे पास क्या मिल गया, N is equal to eight into ten to power minus eighteen upon one point six into ten to power minus nineteen. Simple सा मैथमेटिक्स है, आप इसे आराम से सॉल्व कर सकते हो, इसे ऐसा करो जरूर, ठीक है, इंटू अब आपको पता है formula ten is to power minus nine eighteen है और नाइनटीन ऊपर गया तो सर क्या हो गया, प्लस हो गया, और ten is to power minus eighteen plus ninety क्या हो गया, वन हो गया, मतलब ten is to power one means ten. So आपके पास क्या मिला, टेन मिला, ओनली टेन मिला इधर। और इसको डिवाइड कर दो सर आप, बिल्कुल वन पॉइंट सिक्स से किसको डिवाइड करना है आपको, एट को, तो सिक्सटीन फाइव सा एटी, सी सिंपल सा यहाँ पे आपका आंसर आ गया क्या, five, five into ten it means fifty, और फिफ्टी इज, uh, क्या है, एक इंटीजर नंबर है, fifty is in integer number. So हम कह सकते हैं कि ये जो plus eight into ten is to power minus eighteen coulomb charge जो है वो दे सकता है। क्लियर हुआ क्या, पूरी बातें समझ आई आप सभी को? ठीक है, आगे चलते हैं फर्दर। अब जैसा मैंने बताया था कि लास्ट में हम देखने वाले हैं कि क्या-क्या मेथड होते हैं, ठीक है, चार्ज को प्रोड्यूस करने के किसी बॉडी में, उसको थोड़ा और डिटेल से समझते हैं। ओके, तो फर्स्ट हमारा क्या तरीका क्या था, फर्स्ट तरीका था हमारा कि charging by conduction. Charging by conduction is known as contact method और direct method. Okay, let us suppose two conducting body which is A and B, both are conductor. Remember both are conductor, but A is negatively charged and B is neutral. आप चाहो तो A को पॉजिटिवली चार्ज भी ले सकते हो। हमने यहाँ क्या लिया समझने के लिए, निगेटिव चार्ज बॉडी लिया A को, और B क्या है यहाँ, न्यूट्रल है। बातें क्लियर हो गया। जैसा मेथड हमें बताता है कि ये कंडक्शन है बाय कॉन्टेक्ट है, दोनों को पास ले आओ, दोनों को टच करा दो, ठीक है, दोनों टच हो गए, ए और बी क्या हुए, टच हुए, दोनों को आपने कांटेक्ट में लाया, तो यहाँ पे जो ए के पास निगेटिव चार्ज था वो क्या हो गया, बी के तरफ ट्रांसफर होने लगा, क्योंकि बी तो था भाई न्यूट्रल, चार्ज यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट होने लग गया, ठीक है। यह इक्वल डिस्ट्रीब्यूट होगा कि नहीं होगा ये तो बात की बात है कि वह कैसा मटेरियल, उसका शेप कैसा, उसका साइज कैसा है, ये सब पे डिपेंड करता है, ठीक है। लेकिन जो चार्ज जो है, जो चार्ज बॉडी था कौन, ए, इससे इलेक्ट्रॉन जो है, सॉरी माइनस चार्ज जो है वो निकल के कहाँ आ गए, बी पे आ गए, क्योंकि बी पहले न्यूट्रल था, अब बी भी भैया हो गया क्या, निगेटिव चार्ज्ड, ठीक है। जब दोनों को आप सेपरेट करोगे तो ए के पास तो ऑलरेडी पहले से निगेटिव चार्ज था ही, ये जो बॉडी पहले न्यूट्रल था बी, उसके पास भी निगेटिव चार्ज हो गया। बात क्लियर समझ आया? बहुत सिंपल सा प्रोसेस है ये, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना है, दो बॉडी लेना है, दो बॉडी लेना है, एक बॉडी क्या रहेगा, चार्ज रहेगा, दूसरा बॉडी न्यूट्रल रहेगा, दोनों को कांटेक्ट में लाने हैं। तो क्या होगा, जो चार्ज बॉडी है उसमें से जो भी चार्ज है, अगर निगेटिव है तो निगेटिव और पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ट्रांसफर हो जाएगा। ध्यान रखना है, अगर आपको इस न्यूट्रल बॉडी बी को पॉजिटिवली चार्ज करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको बॉडी जो लेनी है वह भी पॉजिटिवली चार्ज होनी चाहिए, समझ आया क्या? ठीक, अब देखो कॉन्टैक्ट से ये तो समझ आ गया, और यहाँ हमने एक नोट भी लिखा है, देखो if shape size material of both conductor is same then charge distributed equally. अगर दो बॉडी है, दोनों के साइज से साइज शेप और मटेरियल दोनों का क्या है, सेम है, तो चार्ज जो है इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होंगे, इक्वली। ठीक है, सपोज हमारे पास एक न्यूट्रल बॉडी क्या है, यहाँ पे खाली दिख रहा है जिसमें मैंने सर्कल लगाया, और एक चार्ज बॉडी है जिसके पास टोटल चार्ज क्यू है। ठीक, दोनों का शेप साइज मटेरियल सब सेम है, आप इसे कॉन्टेक्ट में लाओगे, टच करा दोगे तो दोनों पे जो चार्ज है वह डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा इक्वल, क्यू बाई टू और Q by two, Q by two इस पे भी आ गया और क्यू बाई टू इस पे भी आ गया। ठीक है, समझ आया? तो ये तरीका था क्या चार्ज बाय कंडक्शन का। अब चार्जिंग बाय इंडक्शन देखते हैं विदाउट कॉन्टेक्ट। अब कुछ नहीं करना है सर, बिना छुए, आंखों ही आंखों में, ठीक है, बिना छुए आपको क्या करना है, यहाँ पे चार्जिंग करना है। दो बॉडी है तो क्या होता है, इसे हम इंडक्शन कहते हैं, चार्जिंग बाय इंडक्शन कहते हैं। ठीक है, विदाउट कॉन्टैक्ट मेथड भी कहते हैं इसको। ठीक है, अगेन लेट टू बॉडी, दो बॉडी हमने लिया, first one is negative charged और second one is neutral. A जो है निगेटिवली चार्ज्ड है और बी क्या है, न्यूट्रल है। ठीक है सर, अब क्या किया हमने, दोनों को पास लाया, बस पास लाना है सर, छुआना नहीं है बिल्कुल भी नहीं, विदाउट कॉन्टैक्ट आपको छुआना नहीं है, दोनों को पास लाने हैं, पास लाने हैं। पास लाओगे तो जो नियरर एंड है उस पे देखो ये माइनस चार्ज था, निगेटिव चार्ज था बॉडी ए पे, तो उसके पास जो है क्या हो जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज आ जाएंगे दूसरे बॉडी बी के। बात समझ आ रहा है क्या, क्लियर हुआ? ठीक है, क्योंकि निगेटिव हमेशा अट्रैक्ट करता है किसको, पॉजिटिव को। अब ऐसा नहीं सोचना है कि पॉजिटिव इधर आ गया, नहीं आया, पॉजिटिव अपनी जगह में है, निगेटिव जो है उससे दूर चला गया, ये निगेटिव जो है उससे दूर चला गया, ठीक है, फार्दर एंड पे चले गया। तो फिर से समझते हैं, ए जो बॉडी था जिसपे निगेटिव चार्ज था उसको आपने एक न्यूट्रल बॉडी के पास लाया जिसके पास पॉजिटिव और निगेटिव दोनों चार्ज इक्वल थे, तो क्या हुआ, पॉजिटिव और निगेटिव जो है सेपरेट हो गए, पोलराइज हो गए। इसको क्या कहते हैं, पोलराइज हो जाना, पोलराइज हो गए और निगेटिव के पास अट्रैक्ट होके कौन आ गया, पॉजिटिव आ गया। यहाँ आपको डायग्राम में दिख रहा होगा क्लियर। ठीक, अब इस, इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, पोलराइजेशन कहते हैं। ठीक है, सिंपल है, इसको आपने कभी सुना होगा और डिटेल से हम आगे भी पढ़ेंगे, चैप्टर हमारे पास है आगे, ठीक है, उसमें पढ़ना है हमको। तो ये पोलराइजेशन है जहाँ क्या हो गया, बॉडी ए जो है उसमें निगेटिवली चार्ज था जिसके कारण बॉडी बी का जो पॉजिटिव चार्ज है वो कहाँ आ गया, पोलराइज हो गया। ठीक, अब क्या किया, अब आपने बॉडी बी के इस फार्दर एंड को देखो ध्यान से, ये फार्दर एंड को आपने कांटेक्ट कर दिया किससे, अर्थ से आपने क्या कर दिया, अर्थिंग लगा दिया। और धरती तो हमारी माता है, यहाँ ओशियन ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये कितने भी इलेक्ट्रॉन ले सकता है और दे भी सकता है। धरती माता बोली बेटा जितने इलेक्ट्रॉन चाहो तुम मुझे दे सकते हो और ले भी सकते हो। तो ये जो निगेटिव चार्ज है उसे क्या किए हम लोग, अर्थ कर दिए, तो ये कहाँ चले गया, अर्थिंग पे चले गया। क्लियर हुआ क्या बात। अब इसे क्या कर दिए, सेपरेट कर दिए। हाँ ध्यान रखना है, इसको पकड़े रहना है ये दोनों, और इसको यहाँ से सेपरेट कर दिए। सेपरेट कर दिए तो ये जो बॉडी बी था पहले, वो बॉडी बी के पास क्या कोई भी चार्ज नहीं था। अब यहाँ देखो इस डायग्राम पे, इस डायग्राम पे देखो, अब बॉडी पे बी पे भी क्या आ गया, पॉजिटिव चार्ज आ गया। ठीक है, अब ध्यान रखने वाली बात क्या है, अगर हम conduction by conduction method use करते हैं तो आपने जो कंडक्टिंग बॉडी या एक चार्ज बॉडी जो लिया था पहले, ठीक है, जो क्या था, अगर आपने निगेटिव चार्ज बॉडी लिया और एक न्यूट्रल बॉडी है उसके, उसको कंडक्शन किया तो उसमें निगेटिव चार्ज ही आएगा। समझ रहे हो क्या। लेकिन अगर हम इंडक्शन मेथड से करते हैं तो अगर आपके पास एक निगेटिव चार्ज बॉडी है और इंडक्शन से दूसरे न्यूट्रल बॉडी को आप चार्ज करोगे तो उसमें हमेशा क्या होगा, अपोजिट चार्ज आएगा। तो देखो यहाँ पे निगेटिव था तो कहाँ क्या आया, पॉजिटिव। ध्यान समझ आया क्या। अगर यहाँ पॉजिटिव होता, सपोज यहाँ पॉजिटिव होता तो यहाँ निगेटिव आता, आप करके देख सकते हैं। और यही डायग्राम अगेन फिर से बना के इसको अच्छे से समझ सकते हैं। क्लियर हुआ। यहाँ बहुत ज़्यादा आपको थ्योरी लिखने का जरूरत नहीं है, ये समझ आया क्या। ठीक, लास्ट जो मेथड है, लास्ट जो टेक्निक है या प्रोसेस है, कह सकते हैं कि वो है क्या, चार्जिंग बाय फ्रिक्शन और रबिंग। बहुत सिंपल सा प्रोसेस है। फ्रिक्शन और रबिंग जो है ये मेनली इंसुलेटर पे होता था। दो मेथड हम लोगों ने देखा, कौन कौन सा देखा कि charging by conduction and charging by induction दोनों जो है वो कंडक्टर के लिए थे, लेकिन ये जो फ्रिक्शन और रबिंग जो मेथड है वो इंसुलेटर के लिए है। सपोज हमारे पास दो मटेरियल है ए और बी, दोनों क्या है, इंसुलेटर है। ठीक, आपने दोनों को रब कर दिया, रब कर दिया, रब कर दिया, रगड़ दिया सर, फ्रिक्शन किया। फ्रिक्शन करने से क्या हो गया, वहां गर्मी उत्पन्न हो गया। काइनेटिक एनर्जी के कारण वहां पे थर्मल एनर्जी जो है प्रोड्यूस हो गया। काइनेटिक एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो गया, थर्मल एनर्जी में। और जो आपके पास दो इंसुलेटर थे, insulator A and insulator B, दोनों में कुछ एटम्स आपको दिख रहे होंगे डायग्राम में, यहाँ एटम्स हैं, ये एटम्स। अब एटम में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन आपने रगड़ा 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 इलेक्ट्रॉन को, अब रगड़ने से क्या हुआ समझो, काइनेटिक एनर्जी आई खाली, काइनेटिक एनर्जी जो है वो कन्वर्ट हो गया किसमें, थर्मल एनर्जी में। अब थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट हुआ तो वो जो भाई साहब जो इलेक्ट्रॉन यहाँ बैठा था वो खुश हो गया बहुत, अरे इलेक्ट्रॉन तो किसी के पास जाने के लिए हमेशा तैयार बैठा है, उसको एनर्जी मिल गई और वो जा भी सकते हैं और आ भी सकते हैं। और डिपेंड करता है, डिपेंड करता है कि आपके पास जो मटेरियल ए और बी है कौन इलेक्ट्रो निगेटिव है, कौन ज़्यादा इलेक्ट्रो निगेटिव या कौन ज़्यादा इलेक्ट्रो पॉजिटिव है। बात समझ आ रहा है? यह डिपेंड करता है, इसी पे डिपेंड करता है कि कोई इलेक्ट्रॉन किस में से निकलेगा और किस में जाएगा। क्लियर हुआ क्या? ठीक, तो हम यहाँ सिंपल प्रोसेस समझ रहे हैं। आपने क्या किया, दो आपके पास इंसुलेटर थे ए और बी, दोनों को रब किया आपने, घिसा घिसा घिसा, तो यहाँ जो काइनेटिक एनर्जी है that will be converted into thermal energy, और थर्मल एनर्जी जो है उस एटम के इलेक्ट्रॉन के पास जैसे ही मिला वो इलेक्ट्रॉन क्या हो गया, मूव कर गया।
ठीक है, और जो दूसरे मटेरियल पे चले गया और दूसरे मटेरियल पे गया तो वहाँ से क्योंकि इलेक्ट्रॉन एक मटेरियल से निकला था और दूसरे मटेरियल पे गया तो जिसमें से निकला था उस पे पॉजिटिव चार्ज और जिसमें गया वहाँ पे निगेटिव चार्ज। ये बात समझ आया, जहाँ से इलेक्ट्रॉन हमेशा निकलेगा वहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा और जिस पे जाएगा वहाँ निगेटिव चार्ज आएगा। तो I hope ये लेक्चर में आपको इतनी बातें अच्छे से समझ आई होगी। बहुत सिंपल वे से और सिंपल टेक्निक से मैंने समझाया, ठीक है। जैसा आप सभी को पता है, हमारा जो फंडामेंटल हम लोगों ने स्टार्ट किया, आज बेसिक स्टार्ट किया, आपको अच्छे से समझ आया होगा। और आगे हम देखने वाले हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक को। तो हमारे इस चैनल के साथ हमेशा बने रहिए, हंड्रेड परसेंट आपके लिए बेनिफिशियल होगा, ठीक है। अगर आप नोट प्रिपेयर करते हैं तो अच्छे से नोट्स प्रिपेयर करते जाइए, वीडियो पॉज करके नोट्स लिखिए, जो करना है आपको करिए, लेकिन बस अच्छे से पढ़ते रहिए, ठीक है। लास्ट में ज़रूर कहूँगा अगेन कि हमारे इस चैनल को मैक्सिमम लोगों तक, मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक आप पहुंचाइए, शेयर करिए और अधिक से अधिक सब्सक्राइबर बढ़ाइए हमारे, ताकि हमको भी यह मोटिवेशन मिलते रहे कि हम इससे भी बेटर और बेटर से बेटर हम कंटेंट आपको प्रोवाइड कराते रहें, ठीक है। तो सभी को अच्छे से पढ़ो, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Okay, bye.